आज हम बनाएंगे हरी मिर्च का टेस्टी चटपटा अचार, जिसे आपको बनाने में मैक्सिमम 10 से 15 मिनट लगेंगे। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान होता है। तो नमस्ते फ्रेंड्स, Narmada Tasty Food में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर करें। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें। हरी मिर्च का अचार बनाने के लिए मैंने ली है 250 ग्राम मोटी वाली हरी मिर्च। इनको मैंने धो के साफ़ कर लिया है और दो घंटे के लिए मैंने धूप में रख दिया था, जिससे इनका सारा पानी सूख चुका है। हरी मिर्च को हमें पहले धो के साफ़ कर लेना है और अगर आप इनको धूप में ना रख पाएँ तो आप किसी पंखे के नीचे इनको रख दें, क्योंकि इनका सारा पानी हमें सुखा लेना है। हरी मिर्च को बिल्कुल सूखा कर लेना है। अब हम हरी मिर्च को चाकू की हेल्प से बीच में से कट कर लेंगे। सभी हरी मिर्च को हम इसी तरह से कट कर लेंगे। इसके बाद मैंने ली है 250 ग्राम हरी मिर्च। तो हम दो टाइप से अचार बना रहे हैं, तो मैंने टोटल 500 ग्राम हरी मिर्च ली है, जिनको मैंने आधा आधा कर लिया है। अगर आप चाहो तो एक ही तरह से हरी मिर्च को काट सकते हो, लेकिन इस तरह से भी जब आप हरी मिर्च को कट करके अचार बनाते हो तो खाने वाले को बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं और देखने में भी काफ़ी अच्छी लगती हैं। तो ये लीजिए, हरी मिर्च को हमने कट कर लिया है और इसके बाद हम मोटे छेद वाली छलनी लेंगे और इनको हम थोड़ा सा छान लेंगे। तो ज़्यादा बीज हमें नहीं निकालने हैं, जितने इजीली निकल पाए उतने ही हमें निकाल देना है, क्योंकि हमने ये मोटी वाली हरी मिर्च ली है जो कि तीखी कम होती हैं। अब हम अचार के लिए मसाला तैयार करेंगे। तो मैंने 500 ग्राम मिर्ची का मसाला एक साथ तैयार किया हुआ है, जिसे हम दोनों मिर्ची में आधा आधा डालेंगे। मैंने लिया है एक नींबू, पाँच से छः छोटे चम्मच नमक, 100 ग्राम के करीब राई, आधा छोटा चम्मच काला नमक, आधा छोटा चम्मच अजवाइन, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। सभी चीज़ों को एक मिक्सिंग बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे और इसके बाद हम इसमें नमक डाल देंगे। अब हम इनको थोड़ा सा मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद हम इसमें एक छोटा चम्मच ऑयल डाल देंगे। तो तेल को हमें पहले गरम कर लेना है और अभी हमें इसमें सिर्फ इतना ही तेल डालना है, इससे ज़्यादा अभी आप इसमें तेल ना डालें। इसके बाद हम इसमें नींबू का रस डाल देंगे।
और अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी आप देखिएगा कि एक चम्मच ऑयल में और नींबू के रस में ये मसाला कितना ज़्यादा ऑयली हो जाएगा। और ये लीजिए, मसाले को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। आप देख सकते हैं मसाला बिल्कुल परफेक्ट है। और अब हम मिर्ची लेंगे। तो सबसे पहले जो मिर्ची हमने बीच में से कट की थी उन्हीं में हम मसाला भरेंगे, क्योंकि इन मिर्ची में थोड़ा सा ज़्यादा मसाला भरा जाता है, तो इसीलिए हम सबसे पहले इन्हीं मिर्चियों को मसाले में फिल करेंगे। ये लीजिए, हमने एक मिर्ची भर के तैयार कर ली है और इसके बाद हम दूसरी मिर्ची भी भर लेते हैं। तो इसी तरह से हमें सारी मिर्ची भर के तैयार कर लेना है। तो ये लीजिए, हमने इनमें मसाला भर के तैयार कर लिया है और इनमें हमें मसाला अच्छे से भरना है, क्योंकि जो मिर्ची हमने गोल साइज़ में कट की थी उनमें मसाला बहुत ही कम लगेगा। इतना मसाला हमारा बच गया है। तो अब हमने जो मिर्ची गोल साइज़ में कट की थी उनमें हम ये मसाला मिक्स करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि कितना मसाला हमारा बचा है। तो इन मिर्ची को थोड़ा सा और टेस्टी बनाने के लिए हम इनमें आधा नींबू का रस भी डाल देंगे। अच्छे से हम इसको मिक्स करेंगे और इसके बाद हम इसमें मिर्ची डाल देंगे। मिर्ची को मसाले अच्छे से कोट करेंगे। अच्छे से हम मसाले में मिर्ची को मिक्स कर देंगे। और इस अचार को बनाने के बाद आप एक दिन के लिए इसको रख दें। एक दिन बाद इस अचार को आप फिर से चेक करें। तो ये लीजिए, अच्छे से हमने इसको मिक्स कर दिया है। अब हम दोनों अचार को एक दिन के लिए रख देंगे। तो ये लीजिए, मैं इसको आपको एक दिन बाद दिखा रही हूँ। ये देखिए, मिर्ची कितनी ज़्यादा सॉफ्ट हो चुकी है, क्योंकि हमने इसमें नमक डाल दिया था और नमक की वजह से मिर्ची अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है। अब हम इसमें पानी चेक करेंगे। तो जब हम मिर्ची में नमक डाल देते हैं तो बहुत सारा पानी रिलीज़ होता है, जिसे हमें निकाल देना होता है। फिर भी आप मिर्ची को टेस्ट कर लें और अगर आपको नमक ज़्यादा लगता हो तो आप ये पानी निकाल दें और इसी तरह से हम दोनों मिर्चियों में से पानी निकाल देंगे। तो इसमें से भी हमें सारा पानी निकाल देना है। इससे ये मिर्ची का अचार काफ़ी लंबे टाइम तक चलता है, ख़राब नहीं होता है।
और इसमें आपको ज़्यादा ऑयल भी डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मिर्ची के अचार में ज़्यादा तेल डालने से मिर्ची का जो टेस्ट होता है वो नहीं आता है। तो अगर आप इस तरह से अचार बनाओगे तो इसको आप तुरंत ही बनाकर खा सकते हो, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। और इसके बाद ये देखिए, हमने इसका सारा पानी निकाल दिया है। इसको आप किसी भी कांच के जार में भर के रख दीजिए, कई महीनों तक ये ख़राब नहीं होता है। और ये मैंने 50 ग्राम तेल गरम कर लिया है, तो मैंने सरसों का तेल ही लिया है क्योंकि अचार सरसों के तेल में ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। अच्छे से हमें इसको गरम कर लेना है और इसके बाद हम इसमें आधा नींबू का रस और डाल देते हैं और अब हम इसमें तेल भी डाल देंगे। तो आपको ध्यान रखना है कि तेल आपको एक दिन बाद ही इसमें डालना है, साथ में तेल बिल्कुल ना डालें। अब हम इसको अच्छे से मिला देंगे और ये लीजिए, टेस्टी स्वादिष्ट अचार बनकर तैयार है। अगर आप इसमें ऑयल ना डालें तब भी ये अचार खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो फ्रेंड्स, अगर ये अचार की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें। चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Bye bye.